बिहार विद्याले परिक्षा समीथी की ओर से इंटर्मेडियर्ट की परिक्षा को लेकर एक बड़ा निर्णाई लिया गया है। बिहार विद्याले परिक्षा समीथी ने इस बार कई नई गाइडलाइन्स जारी की है। इस बार कदाचार मुक्त परिक्षा को लेकर भी काफी गंभीर है। अब परिक्षा के दौरान कदाचार करते हुए अगर किसी को भी पकड़ा गया तो उससे दो हजार रुपे का जुर्माना भढ़ना होगा। छे महिने जेल की सजा होगी जरूरत पढ़ने पर दोनों सजा एक साथ भी हो सकती है। भाग की ओर से जिला अधिकारियों और पुलिस अधिक्षकों को लिखे गए पत्र में यह कहा गया है कि समवेदन शील परिक्षा केंद्र पर नियमित पुलिस बलगी तैनाती की जाए। सेंटर के मुख्या स्थलों पर सीसी टीवी कैमरी लगाई जाए और परिक्षा केंद्र के बाहर वीडियोग्राफी कराई जाए। एक जान के समय जिलों में फोटो स्टेट की दुकानों पर विशेस निगरानी रखी जाए। सरकार ने कहा है कि जिन परिक्षा केंद्रों पर कदाचार की सूचना मिलेगी वहां की परिक्षा रद कर दी जाएगी।